आज हम छित्य जिन्दी बुख से कफ्षा नौभी की पार्ट दस पढ़ेंगे वाख वाख में अब है लेखक परिचय के वाख रसी कच्चे दावी की खीच की खीच रही मैं नाओ जाने कफ सुन मेरी पुकार करे दे वह सांगर बार पानी टब के कच्चे सपोरे व्यर्थ प्रयास हो रहे दिए जी में उड़ती रह रह हूँ घर जाने की जाह है ले इस पंगतियों के बारे में बताया लिखक ने अब इसकी ब्याग क्या है प्रस्तुत पंगतियों में कवित्री नाओ की तुलना अपने जिन्दगी से करते हुए कहा है कि वे इसे कच्ची डोरी यानि सांसों दारा चला रही है वह इस इंतजार में अपनी जिन्दगी काट रही है कि कभी प्रभू उनकी तुकार सुने और उन्हें इस जिन्दगी करें उन्होंने सरेगी तुलना को बतााल सक तो को का दाल जाका सुनिति मीietet रहाए प्रते ईनके मुख कम हो तुटे जा रहे हैं और उन्हें के वियाकू कुबदा बढ़ रही है असे ₹प Par difficult अब है दूसरा खाखा कर कुछ पाएगा नहीं ना खाकर बनेगा अंकारी समखा तभी होगा संभावी खुले जिसांकल बंदवार गी यहां कवित्री जीवन में संतुलन्ता की महत्ता को इस पस्ट करते हुगा है कि केवल वो हुप में लिप्त रहने से कुछ नहीं हासिल होत वह प्रती दिन स्वार्थी बनते जाएगा और जिस दिन स्वार्थ का त्याग होगा उस दिन वह अंकारी बन जाएगा जिस कारण उसका विनास होता है और कवित्री ने संतुलन पे जोड डालती हुए कहा कि व्यक्ति को जाड़ा गोप करना नहीं चाहिए ना ही त्याप दोनों को बरावर मात्रम रखना चाहिए जिससे संभाव उत्पन्व इसकार हमारे इर्दय में उदावता आईगी और अपने पराय से उठकर अपने इर्दय का द्वार समसंसार के लिए हुए फिर है आई सी धी राह से गई नसी धी राह सुसुम से तू पर खड़ी थी बीद गया दिना जेप टे टोली कोडी ना पाई कि इस पंक्ती में बताया है कि अपने पस्त आपको जागर किया उन्होंने और बताया कि परमात्मा से मिलंद के लिए सावाने वक्ति मार को ना अपना कर हट योग का साहरा लिया अर्धात उसने भक्ति रूपी सीड़ी को ना चड़ कर कुंडले नियोग को जागरत कर दिय और अपने बीच एक सेतू बनाना चाहती थी वे, परंतु वह अपनी इस प्रयास में लगतार असफल होती रही, और साथ में आयू भी बढ़ती गई, गल्ती का हिसास हुआ, तक तक देर हो चुकी थी, उसकी जीवन की संध्या नजदी का गई, और पिर उन्होंने जिंदे की का लेखा जो खाया जो कि वेदर है, और इसने अपने जीवन कुछ सफलता नहीं पाई, कोई पुन्य कर्म नहीं किये, पास कुछ हासिल होने का भी समय भी नहीं था, पर मात्मा से मिलान है तू, भक्ती भासाल के पार ही जाना होगा, पर पार करने के लिए पर मात्मा जब से पार उताराई के रूप में उनके पुन्य कर्म मांगेंगे तो भाई इश्वर को क्या मुदिकाई नहीं, उन्होंने कहा कि धीरे धीरे जिन्दगी बीचती जा रही है, अपने अपनी जिन्दगी में कोई ना पुन्य कर्म कमाए और ना कोई उधारता दिखाई, अब कवी की परिचय के बारे में बताया है कि कश्मीरी बासा की लोग ये संत है, लल धद का जन्म सन 1320 के लगवा, कश्मीरी सिर्पामपोर के सिम्पुरा गाउं में हुआ था, उनके प्रारविक जीवन के बारे में जाता जानकारी मजूर नहीं है, इनका देहार 1921 में हुआ, इनकी कामशली को वाग का जाता है, जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, कठि इसे शकोरे, स्वाभाविक रूप से कमजोर होने वाले, रसी कच्चे धागें कमजोर और नाश्वान सहारे, सम याने अंतय करन तथा बायंजियों का निक्रे, सम भावी याने समान तक होना, सुसुमन याने सुसुमन नारी होती पुल, जेब टटोली याने आतुलो चंकी करना, कोड़ी न पाई ये कुछ प्राप्त नहीं हुआ, माजी ये न दृटाए, आने सतकरन रूपी में इंताना, थल्थल ये सर वड़शिव ये इश्वा साहिव ये स्वामी, प्रश्णों के अभ्यासकि में बताया है की प्रश्णों के इतरा में कैच लिकना है, प्रश कवित्री की कच्छेपन की कारण उसके मुप्ती के सारे प्रयाश भुकाल हो गए है और पूर निरूप से बोड़ता नहीं जिसकी वज़े से उसके प्रभू से मिलने के सारे प्रयाश भ्यारते है और कच्छी मिट्टी के वर्दन की तरह हो जिसमें रखा जल टपकता रहा औ और यहीं दर्दुम के हुदय में लोग का समचार करता रा और प्रभू मिल उन से मिलने नहीं दे रहे थे कवित्री का घर जाने की चाहसे क्या तात्वर है कवित्री का घर जाने की तात्वर से है प्रभू से मही हो बहुत सा अगरबार करना परमात्रों की सरण में जाना भाव सपस्ट कीजिए जेब टटोली कोडी ना पाई खा खा कर कुछ पाएगा नहीं न खा कर वनेगा एंकारी तो बताया है कविक्तरी कहती है कि इस संसार में आकर संसारिक में उचल लग जाए उलजने सक्षा है कि जब अंत्र समय आया और जेब टटोली तो कुछ भी आसल ना हुगा आप उसे सिंता सता रही बहुता बार करने की इश्वर को उतराई की रूप में वो क्या देंगी इसके बारे में बताया है प्रस्तुत पंक्तियों में कवित्री ने बताया कि इश्वर को प्राक्ति के लिए मात्या मार्ग अपनाने को कह रही है मनुस को भूप उलासन ना पढ़कर प्राक्त कमने वाला कुछ भी नहीं है मनुस जब संसारी भूप को पूरी तरह से त्याग कर देता है कवित्री के इंसार बताया है कि अंताय कर्म में खोजना चाहिए इश्वर को और जिस दिन हिर्दाय में इश्वर भाक्ति जापरत हो जाए तो अग्यान तरह सारे अंदुकाल स्वाहन समापत हो जाएंगे और सारी जंजीरे सांकल पुल जाएंगे इसलिए सच्चे मन से प्रभु की साथना करो अंताय कर्म में धियों पर विजय प्राप्त करने का फिर्दाय में प्रभु का चाप करते रहूँ सुख दुख को सम्हान भाव से वो वो यही कवित्री सुजाओ दिये हैं इस्वर प्राप्ति के लिए बहुत से सारा खटी योग जैसी कठें साथना भी करते हैं लेकिन उससे भी लक्ष प्राप्ति नहीं होती यह वाव किन पंक्तियों में व्यक्तुगा है आई सी दीरह से गई नसी तीरा सुसुम से तू पर खड़ी थी बीत गया दिना जेव टटोली कोडी नपाई माजी कोड़ूं क्या उतराई यह पर में बताया है ज्यानी से कवित्री का आप उतरा है यहां कवित्री ने ज्यानी से उतरा है उस ज्यान को लिया है जो आत्मावर परमात्मा से संबंद जान सके ना कि उस ग्यान से जिससे हम सिक्षावजित होती है कभी प्रीक एंसर बगवान कड़कड में ब्यापत है और धर्मों में बिभाजित कर मंदर मजजितों में डून रहे हैं जो कि अपने अंताय करण में बस ईश्वर के दूर्ट सवरूप को जान सके वही ज्यानी कहलाता है परमात्मा को प्राप्त करता है तातपर है इश्वर को अपने जिल गयमें डून लेने पर वही सच्छे ज्यानी होते हैं आपको यह सब फुरी आपकी कॉपी में प्रस्णात भावार्त सहित करने हैं